हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. सबसे पहले आप सभी लोगों को हैप्पी न्यू ईयर। और ये हमारा 2022 का पहला वीडियो है जो आप देख रहे हैं। तो नए साल में हमें और आपको प्रण लेना है कि जो भी हमारा काम है उसे हम ईमानदारी से करेंगे और लक्ष्य को अपने प्राप्त करेंगे। हमेशा गोल ओरिएंटेड काम करना है और प्रण यही है कि हमें इस साल नौकरी ले लेना है। आप जिस भी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए बिल्कुल फोकस्ड हो जाइए, डेडिकेटेड हो जाइए, क्योंकि 2022 में बहुत सारी वैकेंसीज आ रही हैं और बहुत सारी परीक्षाएं हो रही हैं। तो आपको फोकस रहना है अपनी परीक्षा पर, अपने टारगेट पर। बाकी मेरा जो काम है, मैं पूरी ईमानदारी के साथ आपको सभी जानकारियाँ बिल्कुल लेटेस्ट और ऑथेंटिक प्रोवाइड करता रहूँगा। जैसा कि थंबनेल पर आप देख सकते हैं कि बत्तीस हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती का ऐलान हो गया है और उसकी विज्ञप्ति भी जारी हो गई है, प्रेस नोट भी जारी हो गया है। खबर राजस्थान से है, लेकिन सभी राज्यों के छात्र यहां पर आवेदन कर सकते हैं। उससे पहले मैं आपको जानकारी दे दूं उत्तर प्रदेश की। देख सकते हैं दोस्तों कि उत्तर प्रदेश में सत्रह हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती का विज्ञापन आठ जनवरी को जारी होने जा रहा है। तो 2022 में बहुत सारी भर्तियां आ रही हैं। पिछले तीन चार सालों से जो भर्ती नहीं आई वो भी 2022 में देखने को मिल रही है। तो SUPER TET 2022 का ऐलान हो गया है। कल बहुत सारे छात्रों की मुलाकात हुई आला अधिकारियों से और मैंने कल आपको उसके वीडियोस भी दिखाए थे। तो फिलहाल अपडेट ये है कि नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन सत्रह हज़ार पदों पर आठ जनवरी को जारी हो जाएगा और ये उत्तर प्रदेश से बड़ी खबर आ रही है। छात्र लगातार मांग कर रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं कि सत्रह हज़ार नहीं, हमें संतानवे हज़ार चाहिए और इसके लिए तीन जनवरी को एक बड़ा धरना प्रदर्शन भी होगा। साथ ही साथ तीन जनवरी को एक और महत्वपूर्ण चीज़ होगी, वो होगा उनहत्तर हज़ार का सल्यूशन। आरक्षित वर्ग के छात्र जो लंबे समय से अपने लिए संघर्ष कर रहे थे, आरक्षण में विसंगतियां हुई थी, बहुत सारे छात्रों के साथ अन्याय हुआ था, उनको न्याय मिलने जा रहा है और तीन जनवरी को सूची जारी होगी। उनहत्तर हज़ार में जो आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थी थे, जो आरक्षण के नियमों की वजह से नौकरी नहीं पाए, तो एक सूची जारी होगी तीन जनवरी को, उनहत्तर हज़ार की ऐसे अभ्यर्थियों को नियुक्ति मिलेगी। लेकिन आते हैं इस वीडियो के मेन मुद्दे पर जो राजस्थान से है और बहुत सारे छात्रों को इसमें कन्फ्यूज़न भी है। अशोक गहलोत जी का ये पोस्ट आप लोगों ने देख लिया होगा, जिसमें उन्होंने लिखा है कि वर्ष 2022 में चौदह और पंद्रह मई को REET का एग्ज़ाम होगा और इसके बाद करीब बीस हज़ार नई शिक्षक भर्ती आएगी। लेकिन एक बत्तीस हज़ार शिक्षक भर्ती का विज्ञप्ति भी जारी हो गया है, जिसे आप यहां पर देख पाएंगे। मैं सारी चीज़ों को बिल्कुल आसान भाषा में आपको बताने की कोशिश करूंगा, ध्यान से देखेंगे तो सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी। जो बत्तीस हज़ार की भर्ती है ये दोस्तों REET 2021 के आधार पर होगा, जो परीक्षा हो गई है और जिसके लिए छात्र लगातार मांग भी कर रहे थे, प्रदर्शन छात्र कर रहे थे कि पचास हज़ार पदों पर भर्ती आए, लेकिन सरकार ने बत्तीस हज़ार पदों पर विज्ञापन निकाल दिया और बीस हज़ार पदों के लिए अगले रीट यानी REET 2022 का ऐलान भी कर दिया। तो इसमें दोस्तों आपको कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो अशोक गहलोत जी ने यहाँ पर पोस्ट करके बताया है कि वर्ष 2022 में रीट की परीक्षा 14 और 15 मई को होगी। पहले रीट एक ही दिन में होता था, लेकिन 2022 का जो रीट है वो दो दिनों में होगा, 14 और 15 मई को। ऐसा क्यों किया गया है, राजस्थान सरकार को ज़्यादा बेहतर पता होगा, क्योंकि इसमें भीड़ भी बहुत ज़्यादा होती, हो सकता है इसकी वजह से ये फैसला लिया गया हो। और REET 2022 का एग्ज़ाम मई में होने के बाद करीब 20,000 पदों पर भर्ती होगी, इसके बारे में सूचना यहाँ पर मिल गई है। और इस 20,000 में लेवल 1 और लेवल 2 यानी Primary और Upper Primary दोनों के पद होंगे। तो ये मामला आपका बिल्कुल क्लियर हो गया। अभी तक आपने यदि रीट की परीक्षा नहीं दी थी या 2021 में आपका नंबर कम था, आपका सिलेक्शन नहीं हो पाया किसी भी कारण से, तो आप REET 2022 के लग जाइए, क्योंकि बहुत ज़्यादा समय नहीं है, मई में ही परीक्षा इसकी होनी है। चलिए बात करते हैं ऐसे छात्रों की जिन्होंने REET 2021 का एग्जाम दिया है और नई भर्ती का वो इंतजार कर रहे थे। तो इन अभ्यर्थियों के लिए नई भर्ती आ गई है कुल बत्तीस हज़ार पदों पर। यहाँ पर लेवल 1 और लेवल 2 दोनों के पद हैं। कितने पद लेवल 1 में हैं, कितने लेवल 2 में हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। कल के डेट में यानी कि 31 दिसंबर को ये प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई है। इसमें बताया गया है कि कुल बत्तीस हज़ार पदों पर भर्ती होनी है प्राथमिक और उच्च प्राथमिक में। बिल्कुल क्लियर है, Primary में और Upper Primary में। इसके लिए रीट का एग्जाम हो गया है, लेवल 1 का, लेवल 2 का। रीट में राजस्थान में Primary से बीएड बाहर हो गया है, आपको मुद्दा पता ही होगा। बीएड वाले केवल लेवल 2 के लिए ही आवेदन कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर देखेंगे अध्यापक लेवल 1, अध्यापक लेवल 1, गैर अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित क्षेत्र, यहाँ पर कैटेगरी वाइज पदों का विवरण दिया गया है। और यदि आप इसे ऐड करेंगे तो ये होगा साढ़े पंद्रह हज़ार। तो Primary में साढ़े पंद्रह हज़ार पदों पर भर्ती है और लेवल 2 में पदों को जोड़ेंगे तो ये होगा साढ़े सोलह हज़ार। साढ़े पंद्रह और साढ़े सोलह होते हैं बत्तीस, और यही है कुल पदों की संख्या। यानी कि आप मान सकते हैं कि लगभग लगभग बराबर पदों पर भर्ती आई है और लेवल 1 में साढ़े पंद्रह हैं, लेवल 2 में साढ़े सोलह हैं, एक हज़ार यहाँ पर अंतर है पदों में। इच्छुक उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं 10 जनवरी से। तो 10 जनवरी से इसका आवेदन शुरू हो रहा है, जो चलेगा 9 फरवरी तक। विभाग की वेबसाइट ये है, इसी पर आपको आना है और ऑनलाइन आवेदन करना है। सिर्फ ऑनलाइन आवेदन होगा और एक से अधिक आवेदन आप नहीं कर सकते। फॉर्म भरने के बाद एडिटिंग यानी करेक्शन का मौका आपको नहीं दिया जाएगा और उसके लिए किसी भी प्रकार का प्रार्थना पत्र स्वीकार नहीं किया जाएगा, इसका आपको ध्यान रखना है। फॉर्म भरने की फ़ी भी काफ़ी कम रखी गई है, जो एक बहुत ही अच्छी पहल है। और राजस्थान सरकार की एक अच्छी चीज़ ये लगती है कि ये लोग फ़ी कम रखते हैं, एग्ज़ाम को लेकर सीरियस रहते हैं। रीट में आपने देखा होगा, सीटेट में आपने देखा होगा, बसेस के किराए वगैरह फ्री थे, खाने पीने का भी व्यवस्था किया गया था।
और भर्ती के लिए दोस्तों यहाँ पर डायरेक्टली बत्तीस हज़ार की प्रेस विज्ञप्ति जारी हो गई। ऐसा नहीं हुआ कि दस बार नोटिस जारी करें, रिक्त पदों का ब्यौरा लें, फिर ब्यौरा ना मिले, फिर नोटिस जारी करें, और इसी तरह से खेल चलता रहता है मेनली उत्तर प्रदेश में। आते आते भर्ती इतनी लेट हो जाती है कि बहुत सारे छात्र ओवरेज हो जाते हैं। यहाँ पर कोई भी वैसी नोटिस देखने को नहीं मिली, सीधे सीधे बत्तीस हज़ार की विज्ञप्ति जारी हो गई। विस्तृत विज्ञापन इसका जल्द आएगा, जिसमें जिलेवार पदों का विवरण होगा, तो वो नोटिफिकेशन आपको जल्द देखने को मिलेगा और 10 जनवरी से इस बत्तीस हज़ार पदों के लिए आवेदन शुरू हो जाएगा। कोई भी कन्फ्यूज़न है, कोई भी यदि आपके सवाल हैं तो आप 10 जनवरी से लेकर 9 फरवरी के बीच में इस दिए गए नंबर पर कॉल करके आप अधिक जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों यदि कोई भी आपके कन्फ्यूज़न है, कोई भी आपके सवाल हैं इस भर्ती से संबंधित, तो आप हमसे सीधे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आप चाहें तो आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में दिया गया है, वहां पर आप अपने सवाल पूछिए और आपके सवाल का जवाब जरूर दिया जाएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा दोस्तों, ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.